और आज मैं आपको Power Sequence के बारे में बताने वाला हूँ। बी प्लस के बाद हमको जो सेकेंड वोल्टेज जो मिलता है तो सेकेंड वोल्टेज को हम बोलते हैं एलडीओ। ये सिस ऑन सिग्नल क्या है? ये सिस ऑन सिग्नल आपका जो रैम का सेक्शन होता है, ये रैम सेक्शन के लिए यहाँ से सिग्नल आउट हो रहा है।
Thank you Khan sir.
Hello friends, AK info YouTube channel पे आपका स्वागत है। और आज मैं आपको Power Sequence के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि लैपटॉप में बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है, जो कि जितने भी आपके जो SCHEMATIC Diagram होते हैं तो हर SCHEMATIC Diagram में आपको Power Sequence आपको मिलता है और आप Power Sequence के अकॉर्डिंग ही Repairing को अच्छे ढंग से कर सकते हैं, क्योंकि आपको स्टेप पता है कि कब किस वोल्टेज को हमको चेक करना है और कौन सी वोल्टेज हमको पहले मिलना चाहिए, फिर सेकेंड टाइम पे किस वोल्टेज पे जाना है, किस सेक्शन पे जाना है, तो उसके लिए हमें Power Sequence की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होती है। तो किसी भी जब आप SCHEMATIC Diagram डाउनलोड करते हैं तो उस डायग्राम में आप देखेंगे तो वहाँ पे आपको Power Sequence हर लैपटॉप में मिलेगा, थोड़ा सा चेंजेस मिलेगा, थोड़े से सिग्नल भी नाम चेंज हो सकता है, बट आपको लेकिन Power Sequence आपको मिलेगा। आप Power Sequence के अकॉर्डिंग काम कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि यहाँ पर जो भी आप जब एडाप्टर लगाते हो या डीसी Power Supply कनेक्ट करते हैं तो उस कंडीशन में आप देखते हैं तो सबसे पहले जो पावर आप एडाप्टर लगाएंगे तो एडाप्टर से विन यानी कि 19 वोल्ट सबसे पहले इन होता है। तो ये 19 वोल्ट जो इन हो रहा है इसको विन के नाम से भी जानते हैं और यहाँ पर आपको विन मिलेगा या we add करके मिलेगा या बी प्लस प्लस मिलेगा, बी प्लस भी मिल सकता है। तो इस तरीके से अलग-अलग नाम हो सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे विन भी लिखा हुआ है और बी प्लस भी लिखा हुआ है, यानी फर्स्ट MOSFET जब एंट्री करता है तो एडाप्टर से जब हम वोल्टेज 19 वोल्ट देते हैं तो फर्स्ट MOSFET जो आपका काम करता है तो वो 19 वोल्ट जो इन हो रहा है उसको हम विन बोलते हैं, वोल्टेज इन। तो वोल्टेज इन से मतलब हो गया कि जो भी इनपुट आप फर्स्ट टाइम पे दे रहे हो 19 वोल्ट, वो 19 वोल्ट आपको मिलना चाहिए फर्स्ट MOSFET से। फिर सेकेंड MOSFET आपका क्या करता है, सेकेंड MOSFET आउटपुट देने का काम करता है, जिससे 19 वोल्ट आपका डिस्ट्रीब्यूट होता है। तो 19 वोल्ट डिस्ट्रीब्यूट होता है तो वहाँ पे आप इसको देखेंगे तो ये विन से पता लगेगा कि इनपुट वोल्टेज है और ये बी प्लस है जो सेकेंड MOSFET से आउटपुट हमको मिलता है। जहाँ पर आपको अगर आप नाम देखेंगे तो यहाँ पर आपको पावर एसआरसी लिखा हुआ भी मिल सकता है तो ये पावर एसआरसी जो लिखा हुआ होगा तो वहाँ से आप चेक कर सकते हैं कि पावर एसआरसी जो काम कर रहा है तो वही उसी को हम बी प्लस भी बोलते हैं और बी प्लस प्लस भी बोलते हैं। तो ये जो आपका स्क्रीन पे आप चेक कर रहे हो, यहाँ पर आप देखेंगे तो इस सप्लाई को हमें चेक करने के लिए, तो यहाँ पर हमने बताया आपको कि बी प्लस जो आपका है, तो बी प्लस यानी पावर एसआरसी भी इसको बोलेंगे हम। तो ये सेकेंड MOSFET से जब आउटपुट हमको मिलता है 19 वोल्ट, तो उसको हम क्या करते हैं, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। डिस्ट्रीब्यूट से मतलब हो गया कि अलग-अलग सेक्शन को प्रोवाइड करते हैं सप्लाई 19 वोल्ट, जिससे आगे के सेक्शन आपके काम कर सके। क्योंकि जो किसी को पहले फर्स्ट टाइम पे वोल्टेज मिलता है, किसी को थोड़ी टाइम बाद सेकेंड, तो कुछ सेकेंड के बाद वोल्टेज मिलता है, तो वो चीज़ हमको समझना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो बी प्लस के बाद हमको जो सेकेंड वोल्टेज जो मिलता है, तो सेकेंड वोल्टेज को हम बोलते हैं एल डी ओ, यानी 3 वोल्ट और 5 वोल्ट एल डी ओ जो आउट होता है, ये एल डी ओ वोल्टेज कहाँ से आता है, 19 वोल्ट हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, तो 19 वोल्ट आपका Charging Section यानी चार्जिंग आईसी में सबसे पहले इन होता है। अब ये 19 वोल्ट कंप्लीट होने के बाद यहाँ से आपको 3 वोल्ट यानी 5 वोल्ट रेगुलेटर जो आईसी होती है, जिसे हम स्टेप डाउन आईसी बोलते हैं, वो स्टेप डाउन आईसी क्या करती है, 19 वोल्ट इन होने के बाद ये आपको 3 वोल्ट एलडीओ वोल्टेज और 5 वोल्ट एलडीओ वोल्टेज मिलता है। अब यहाँ पे हमको क्या करना है, 3 वोल्ट का डिस्ट्रीब्यूशन करना है। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, तो डिस्ट्रीब्यूशन हमने आपको ऑलरेडी पहले भी सर्किट में बता रखा है कि जब हम 3 वोल्ट एलडीओ डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो ये वोल्टेज सबसे पहले तो आपका आईओ कंट्रोलर के लिए इन होता है, बायोस के लिए इन होता है, पीसीएच के लिए इन होता है, और इसमें यहाँ पे आपका बैटरी कनेक्टर जो आपका लगा होता है, तो बैटरी कनेक्टर पे भी आप 3 वोल्ट चेक कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे कि 3 वोल्ट एलडीओ बनने के बाद ये 1.1 वोल्ट वोल्टेज जो ये 1.1 वोल्ट आता है, तो ये वोल्टेज आपका जो रिक्वायरमेंट है सीपीयू की, तो ये सीपीयू की रिक्वायरमेंट के लिए पहले से 1.1 वोल्ट आउट होता है और इस वोल्टेज को हमें चेक करना है। अब हर लैपटॉप में इस तरीके का सीक्वेंस आपको हो सकता है ना भी मिले, क्योंकि 1.1 वोल्ट किसी वोल्ट उसमें मिलता है, किसी में स्विच ऑन होने के बाद मिलता है, किसी में स्विच ऑन होने के पहले मिलेगा और किसी में स्विच ऑन होने के बाद मिलेगा। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ ध्यान देना, इसीलिए Power Sequence की ज़रूरत होती है। इसके बाद आप देख रहे हैं ऑन ऑफ बटन। तो ऑन ऑफ बटन क्या है, जो हम SWITCH है, SWITCH को हम ऑन करते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे ये पल्स दिखाई गई कि किस तरीके से आपका SWITCH काम करता है। तो जब हम 19 वोल्ट सप्लाई देते हैं तो SWITCH पे सप्लाई तो रहती है बट सिग्नल लो रहता है।
फिर उसके बाद सिग्नल जब हम प्रेस करके छोड़ते हैं तो वो सिग्नल हाई होता है और हाई होने के बाद ये सीधा आईओ कंट्रोलर आईसी पे इन होता है। ये सीधा कहाँ जाएगा? आईओ कंट्रोलर आईसी पे। अब आईओ कंट्रोलर आईसी पे ये सिग्नल क्यों पहुँचता है? क्योंकि जितने भी इनपुट यानी फर्स्ट टाइम पे जो इन्फॉर्मेशन आती है वो इन्फॉर्मेशन, जितनी भी इन्फॉर्मेशन यानी सबसे पहले तो थ्री वोल्ट एलडीओ आपका मिलेगा, तो थ्री वोल्ट एलडीओ से आपकी आईओ कंट्रोलर आईसी ऑपरेट हो जाती है और ऑपरेट होने के बाद फिर उसके बाद कुछ सिग्नल वहाँ से जनरेट होते हैं और वो सिग्नल जनरेट होने के बाद तो यहाँ से ऑन ऑफ स्विच का बटन जिस तरीके से हम प्रेस करेंगे तो फर्स्ट टाइम पे क्या होता है, सिग्नल लो रहता है। जब हम उसको प्रेस करके फिर से छोड़ते हैं तो सिग्नल हाई होता है। जैसे ही ये सिग्नल हाई होगा तो ये क्या करेगा, आईओ कंट्रोलर पे इन हो जाएगा। अब आईओ कंट्रोलर पे इन होने के बाद आईओ कंट्रोलर क्या करेगा, इसको पीसीएच के लिए प्रोवाइड कर देगा, आउटपुट दे देगा, जिससे आपका पीसीएच पे ये सिग्नल की इंफॉर्मेशन वहाँ पे पहुँचना है। जैसे ही ये सिग्नल की इंफॉर्मेशन पहुँचेगी आपका पीसीएच वर्क में आ जाएगा और working में आते ही साथ यहाँ पे क्या होगा, अब इसके साथ यहाँ पे जो आपका आईओ कंट्रोलर आईसी होता है तो ये बायोस के साथ कनेक्टिविटी करेगा और कनेक्टिविटी होने के बाद यानी कि एक तरीके का सिंक्रोनाइजेशन होगा बायोस और आईओ के बीच में। ये सिंक्रोनाइजेशन आने के बाद यहाँ से आरएसएम रीसेट यानी आईओ कंट्रोलर क्या करेगा, जितनी भी इंफॉर्मेशन ली है उस सारी इंफॉर्मेशन की अपनी एक वहाँ से सिग्नल जनरेट करेगा कि हाँ ये सारे इंफॉर्मेशन हमने आपको दे चुका है, यानी पीसीएच को ये इन्फॉर्म करता है और पीसीएच क्या करेगा, आरएसएम रीसेट सिग्नल रिसीव करेगा और रिसीव सिग्नल करने के बाद ये देखिए यहाँ से पावर बटन आउट का जो सिग्नल जा रहा है, जैसे कि हमने यहाँ पे बताया आपको कि पावर बटन को जब हम प्रेस करके यहाँ पे देते हैं तो आईओ कंट्रोलर पे इन होता है और आईओ कंट्रोलर वहाँ से आरएसएम रीसेट सिग्नल जनरेट करता है। आरएसएम रीसेट सिग्नल जनरेट करने के बाद यहाँ से पावर बटन आउट यानी आईओ कंट्रोलर क्या कर रहा है, आईओ कंट्रोलर पावर बटन जो स्विच हम ऑन कर रहे हैं उस स्विच की इंफॉर्मेशन पीसीएच को दे रहा है। अब पीसीएच के पास जिस तरीके से इंफॉर्मेशन जाएगी तो ये इंफॉर्मेशन इसलिए जाती है कि आरएसएम रीसेट मिलने का मतलब हो गया कि यहाँ पर पीसीएच यानी आईओ कंट्रोलर की working कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पे क्या होगा, पीसीएच का वर्क चालू होगा। तो पीसीएच क्या करेगा, सबसे पहले तो यहाँ पे देख रहे हैं कि एस फाइव सिग्नल के नाम से यहाँ पे लिखा हुआ S L P S five hash.
तो ये एस फाइव हैश क्या है, ये एक इनेबल सिग्नल है जो कि आईओ कंट्रोलर जनरेट करता है। और आगे के जो सेक्शन है, जैसे आपका स्टेप डाउन सेक्शन है, तो ये स्टेप डाउन सेक्शन के लिए ये इनेबल सिग्नल के नाम से वहाँ पे जाएगा। यहाँ पे एस फाइव आप देखेंगे, लेकिन वहाँ पे इनेबल सिग्नल के नाम से जाएगा। वो इनेबल सिग्नल किस लिए होता है, इनेबल सिग्नल का काम क्या है? इनेबल सिग्नल का काम होता है कि आईओ कंट्रोलर जो आपका वर्क कर रहा है, तो उस कंडीशन में आईओ कंट्रोलर, तो यहाँ से ये जो सिग्नल आपका एस फाइव हैश सिग्नल जो आया, तो ये सिग्नल कहाँ जा रहा है, सीधा स्टेप डाउन आईसी के लिए। अब स्टेप डाउन, डाउन आईसी जो है आपकी, वो क्या है कि उसको एक्टिव करने के लिए ये इनेबल सिग्नल दिया जाता है, जिससे कि आपकी जो स्टेप डाउन आईसी है वो वर्क करे और थ्री वोल्ट और फाइव वोल्ट ऑलवेज आउटपुट दे दे। तो जो Coil पे हमें वोल्टेज मिलेगा वो इस सिग्नल के बाद मिलेगा, यानी इस सिग्नल से पहले हमको L D, L D O voltage मिलता है, उसी सेक्शन से ही मिलता है। लेकिन जैसे ही हम इनेबल सिग्नल देते हैं आईओ कंट्रोलर के through enable signal step down IC पे जाता है, स्टेप डाउन आईसी आपकी एक्टिव हो जाती है और एक्टिव होने के बाद यहाँ से ये सिग्नल जनरेट होकर सीधे स्टेप डाउन आईसी पे पहुँचेगा। और स्टेप डाउन आईसी का काम क्या है, यहाँ से थ्री वोल्ट और फाइव वोल्ट आउटपुट प्रोवाइड कर देना है। इसके बाद यहाँ पे देख रहे हैं आप सिस ऑन सिग्नल। ये सिस ऑन सिग्नल क्या है, ये सिस ऑन सिग्नल आपका जो रैम का सेक्शन होता है, ये रैम सेक्शन के लिए यहाँ से सिग्नल आउट हो रहा है और 1.5 वोल्ट, ये भी आपका 1.5 वोल्ट बनना चाहिए, जाकि एक, एक सीपीयू की रिक्वायरमेंट होती है, तो वो 1.5 वोल्ट की रिक्वायरमेंट होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं एस थ्री, तो ये सिस ऑन सिग्नल भी आईओ कंट्रोलर के थ्रू ही होता है। और यहाँ पर आप देखेंगे कि तो S L P S three ये सिग्नल जब आउट होगा तो रैम सेक्शन आपका एक्टिव हो जाएगा। जैसे ही रैम सेक्शन एक्टिव होगा तो ये सस पी हैश जो सिग्नल आ रहा है ये भी रैम के अंदर इन होगा, रैम आईसी में, और रैम आईसी आपकी एक्टिव हो जाएगी। तो रैम की जो सप्लाई है, उस रैम जो भी लगी है D D R three, D D R four या डी डी आर फाइव, उसके अकॉर्डिंग यहाँ से आउटपुट हमको मिल जाएगा, जिससे आपका रैम सेक्शन वर्क करेगा। अब रैम सेक्शन वर्क करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे फाइव वोल्ट सस, तो ये आईसी के लिए ही इन होता है, तो फाइव वोल्ट सस भी हमको चेक करना है। और ये ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव वोल्ट आप देख रहे हैं, तो ये इसको हम वी टी टी वोल्टेज बोलते हैं। तो ये वी टी टी वोल्टेज की रिक्वायरमेंट कंप्लीट होना चाहिए रैम सेक्शन में।
और इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं तो 1.8 वोल्ट, अब ये 1.8 वोल्ट भी बनेगा। तो जैसा कि हमने अभी अभी पीछे आपको बताया कि 1.5 वोल्ट जो आपका बन रहा है, ये फाइव वन पॉइंट फाइव वोल्ट की रिक्वायरमेंट होती है सीपीयू के लिए और 1.8 वोल्ट की रिक्वायरमेंट भी सीपीयू के लिए है। तो ये जो रिक्वायरमेंट आपकी है 1.8 वोल्ट, फिर 1. पॉइंट V S V R on, तो ये वोल्टेज जो आपकी बन रही है ये सीपीयू की ही रिक्वायरमेंट है। तो 1.8 वोल्ट बनना चाहिए, 1.1 वोल्ट बनना चाहिए, तो ये सीपीयू की रिक्वायरमेंट कंप्लीट होगी। इसके बाद आपकी जो कोर वोल्टेज होती है वो वी आर ऑन, यानी कि ये क्या है, आईओ कंट्रोलर के थ्रू अभी दो सिग्नल आपने देखे थे एस फोर और एस थ्री। ये वी आर ऑन क्या है, कोर आईसी को इनेबल करने के लिए ये सिग्नल जनरेट होता है। ये भी सिग्नल आईओ कंट्रोलर के थ्रू ही आएगा और इस सिग्नल के आने के बाद आपका जो कोर वोल्टेज है वो काम करना स्टार्ट कर देगा, यानी कि कोर आईसी आपकी जो है वो वर्क करना स्टार्ट कर देगी। तो यहाँ से आपको कोर वोल्टेज मिलेगा जिससे आपका सीपीयू working में आ जाएगा। और ये जो आपका है we get, तो ये MOSFET आपका ऑन हो जाएगा। MOSFET ऑपरेट होते ही कोर वोल्टेज आउटपुट दे देगा और जिससे सीपीयू आपका working में आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे देख रहे हैं आप तो ये एफसीएच यानी कि पीसीएच जो आपका है पावर ओके का सिग्नल जनरेट करता है सीपीयू के लिए। यहाँ से वो इंफॉर्मेशन दे रहा है सीपीयू को कि यहाँ से पावर ओके है, पावर ओके या पावर गुड के नाम से सिग्नल जनरेट होता है। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे कीबोर्ड रीसेट, तो ये रीसेट सिग्नल, तो कीबोर्ड रीसेट यानी कि यहाँ से कीबोर्ड का मतलब क्या हुआ, यहाँ से आपका जो एफ है या आपकी जो आईओ कंट्रोलर आईसी है ईसी, तो ये जो सिग्नल जनरेट करती है रीसेट सिग्नल, तो यहाँ से जो पीसीएच के थ्रू जो पीएलटी रीसेट जिसे हम बोलते हैं वो पीएलटी रीसेट सिग्नल आउट होगा। और ये पीएलटी रीसेट आपका आईओ कंट्रोलर पे भी जाता है और सीपीयू के पास भी जाएगा। इसके बाद देखेंगे तो आपका एफसीएच यानी कि ये जो पीसीएच आपका है तो ये पावर गुड के नाम से भी सिग्नल एक जनरेट करेगा, तो सीपीयू के पास इंफॉर्मेशन जाएगी और ये पावर गुड सिग्नल सीपीयू को मिलते ही सीपीयू क्या कर देगा, यहाँ से डी रैम ये एयर एयर रीसेट करके जो सिग्नल आ रहा है ये आपका जो डी रैम रीसेट है, तो यहाँ D RAM reset signal out हो जाएगा और ये डी रैम रीसेट आपका सीपीयू से आउट होगा और रैम के स्लॉट पे जाएगा। तो यहाँ पे आपको अलग-अलग जो रैम के जो पिन डिटेल है तो पिन डिटेल के हिसाब से आप रीसेट सिग्नल चेक कर सकते हैं वहाँ पे, तो किस पिन पे वो सिग्नल मिलना चाहिए और वो सिग्नल आपको कितना वोल्टेज वहाँ पे मिलेगा उसके अकॉर्डिंग आप पावर ये आपका डी रैम रीसेट चेक कर सकते हैं आप।
फिर इसके बाद ये यहाँ पर देखेंगे एल डी टी रीसेट। तो एल डी टी रीसेट ये आपका जो रीसेट सिग्नल जो सी पी यू के थ्रू जनरेट हो रहा है, एक तो ए रीसेट है, एक D T D T reset है। तो ये एक तो रैम के लिए जा रहा है और एक आपका जो रीसेट सिग्नल है जो कि पी सी एच के साथ कनेक्टिविटी होगी, तो पी सी एच के साथ रीसेट सिग्नल आउट होगा। तो पी सी एच में, पी सी एच में भी जाएगा। पी सी एच के इंफॉर्मेशन कंप्लीट होने के बाद ये रीसेट सिग्नल जो आपका रैम के लिए जा रहा है, जैसे ही रैम को सिग्नल मिलेगा तो डिस्प्ले मिल जाएगा आपको स्क्रीन पे। अगर इनमें से कोई भी सिग्नल आपका सिग्नल नहीं आता है तो उस कंडीशन में आपको ये देखना है कि पी सी एच से हमको कौन सा सिग्नल मिलना चाहिए। जैसे कि हमने बताया अभी P L T reset signal, वो आप चेक करोगे तो वो पी सी एच के थ्रू आउट होता है। डी रैम रीसेट सिग्नल आता है वो सी पी यू के थ्रू आता है। तो ये दोनों सिग्नल आपको मिलना चाहिए। अगर ये सिग्नल आते हैं तो आपका स्क्रीन पे डिस्प्ले आना चाहिए। तो थैंक यू।